मुखरत निकाल के हमें खबर करो जासा आप कहें सिर्फ लड़की देखने आया और इतना बंदोबस्त हम लोगों के दोस्त कम और दुश्मन जादा हैं पता नहीं कब कौन हम पर हमला कर दे भाई वैसे भावी हमें बहुत अच्छी लगी लेकिन मैं तो कहूंगा वो लड़की आपके लिए ठीक नहीं है जिन्दगी भर थोड़े ना रखना है यार प्ररण कशना के अधान करें जाता है कि अधान ना चला यार ये लो तुम पेलो बेटा शुक्रिया ये ग्लास भी भाईया को ही दे दो ना बेटा तुम भाईया के फित को छोड़ो और अपना ग्लास पक्रों लगता है कहीं पर कोई बड़ा हादसा हुआ है ये आगे ना बड़े इसी की उमीद है इन सब बातों की फिक्र करने के लिए आपके बिटा या है आप किस गाउं के हैं करनूलू यहां आनी के बज़े क्या सब यह लोग मेरे घर लड़की देखने के लिए रूको यह पंचायत क्यों बुलाई गई और हमसे इतनी तहकीकात क्यों हो रही है मुझे किसी भी सवाल का जवाब नहीं देना है मेरे गाउं मेरी हैसियत क्या है मैं जानते हो मेरे पार्टी के सारे M.A.L. a मुझे सार आखों पर इठाटे हैं चार बार में MP के एलक्षण भी जीच चुका हूं दो बार मैं कैबिनेट मिनिष्टर भी रह चुका हूं मैं किसी से कम नहीं हूं राजनीती में हो या धादागिरी में और ये कौन हैं जानते जो घायल हुए हैं उन्हें इलाज का पैसा दीजिए इस एक्सिडेंट से हमारे गाउं के लोग नाराज हो गए हैं माफी मांग कर आप जा सकते हैं क्या मेरा नाम सुनते ही अच्छा चोकी पतलून गीली हो जाती है लड़की देखने आया हूं इसलिए यह सब सेहन कर रहा अच्छा आप खड़ाओं कह रहे हो कि इन दो कॉड़ी के इंसानों से मैं माफी मंगूँ है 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 नमस्ते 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 यह कॉलेज एक खास मकसद से बनाया गया है हमें ख्याल रखना है कि बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा दे इस बार के रिजल्ट में और इंप्रूव्मेंट होनी चाहिए इसके लिए जो जरूरी हो वो कीजी ठेक है मैं मां आओ बेटा नमस्ते नमस्ते अच्छ तुझे सारा गाउं जानता है अब मुझे भी जान जाएं मालिक आपका इंतजार कर रहा है आपके बेल हो गई है मालिक यह क्या हो गए भाई भाई किस ने किया रानी और उसके बेटे को हम लोगों ने किट्नैप किया और तेरे ही लोगों के सामने मेरे लड़के के पैरों में गिर कर तेरा पती माफी मांगेगा तो ही मैं तुझे यहां से चाने दूँगा हम अरी परिज़ती करता है वो अब तो देखती जा उसकी किसमत मैं कैसे बदलता हूँ किसमत बदलने के लिए क्या भवान प्रम्हा है आप इस काउं के बड़े हैं तो वो उस काउं के बड़े हैं मेरे पती की एक कमजोरी है जो उनके परिवार परवार करते हैं वो उनका नाम और निशान मिटा देते हैं इंसान ये बात क्यों नहीं समझता कि इंसा से जंग नहीं जिती जाती जो इंसान आंसों से पिखलता है वो तलवार से नहीं डरता कि शेर के सामने गीदरों की कभी अवकात ना थी और ना कभी होगी वो हमेशा जंगल का राजा रहता है तुमसे वो नहीं डरेगा ना मम किरेगा बट रहता है अजय कि अ bell लाज बहीं तुमसे घ्ट, लिए एैनल कि अ एक छोटा सा लड़का हम सब पर बिजली बनकर तूट पड़ा भाई वो देखते ही देखते सबकी लाश बिशा कर चला गया चोटे मलिक शायद आपके पिता जी इस दुनिया में नहीं रहे गर्दन कट गई जिन्दा रहेंगे क्या आतड़ियां कट गई जिन्दा रहेंगे क्या भाई अब यहां रहना मुश्किल हो गया है जान प्यारी है तो यहां से भागना पड़ेगा इस गाउं में वो दुबारा जरूर आए मैं किसका बेटा हूं यह मैं उन्हें बताऊंगा यह मत भूलो कि यह गाउं हमारा है हम उनका इंतजार करेंगे क्या है क्या है यह बेटा हम किस दिशा में जा रहे हैं आवाम की फिक्र है पर तुम्हें परिवार की फिक्र नहीं तुम्हारे दादा तुम्हारे पिता तुम्हारे भाईया और आज तुम्हारी पत्नी कितनी लाशों का बोज उठाएगा यह घर तुम्हारा अपना बेटा, तुम्हारा अपना खोन भी आज, खौफना खोन की होली खेल कर आया है जब ने इस घर में ब्याह कर आई थी तो, कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा दिन देखना पड़ेगा अब तुम, अपने बेटे को देखो, इतनी छोटी उम्र में तुम्हारे रास्ते पर चलकर लाशे बिछा दी इसने एक सवाल खाये जा रहा है मुझे, क्या हम इसे सही भुविश्य दे रहे हैं, भगवान के लिए इसे मौत के तांडव से दूर भेज दो मा जी, ये लड़का आज आपके सामने एक सवाल है, लेकिन मुझे इनसाफ का देवता लग रहा है हर मुसीबत का सामना करने वाला एक शेर इस घर में पैदा हुआ है अभी तक इस घर में लीडर पैदा हुए है, रूलर पैदा हुए है लेकिन फर्स टाइम, इतिहास को रचने वाला पैदा हुआ है और वो है ये लेजेंड इसमें जो राह चुनी है, ये उसी राह पे चलेगा जितेंदर अपने साथ की हुई बेज़िती की आग में चल रहा था वक्त गुजरने के साथ बदले की आग भड़ती गई विशाखा पट्नम की सडकों पर खून की होली का खेल शुरू हो गया मेरी बहुत सुनिए, आपका जमाई हदें पार कर रहा है कोई नियम नहीं मान रहा, हम ये बरदाश्ट नहीं करेंगे समझा दीजे उसे मुझे लगता है उस दिन आपसे घलती हो गई जेतेंडर ने अपने ससुर जी को हमेशा के लिए खमोश कर दिया ये पता चलते ही राजा जी को अपने परिवार वालों की चिंता सताने लगी और उन्होंने सभी लोगों को लंडन भेज दिया चारों तरफ राजा के एकसिडन्ट की अफ़ाह पहल गई लेकिन हकीकत में वो एकसिडन्ट नहीं था बलकि उनका फून हुआ था राजा के परिवार वालों ने फैसला कर लिया कि हम दुबारा इंडिया नहीं रहेंगे बदले की भावना में जीने वाले जितेंद्र को राज की सपोर्ट भी मिलने लगा जितेंद्र के एक इशारे पर विशाखा पत्नम खून से लाल होने लगा प्लीज प्लीज सर आप हमारे साथ ऐसा जुन मत कीजिए देश चुड़कर तुम सब विदेश आते हो ताकि मन चाहाँ जॉब मिल सके कभी सोचा है तुमने तुमने तुम्हारे यान नहीं रहने और खाने पीने का कर्चा का न उठा रहा है प्यार से मानों तो ठीक वरना धंदा करवाने के हमें और भी बहुत से ही तरीके आते हैं याद रखना हम अपकी रिस्पांसबिलिटी है सर तुम जब तक बिक्टी नहीं हो तब-तक तुम मेरी रिस्पांसब्याऩे हो बागो क्या हुआ क्या हुआ तुझे खत्रा क्या बख्वास कर रहे हो खत्रे को किससे खत्रा हो सकता है वह बतानी का वक्त नहीं है बाग जा बाग जा आंशे हो वब चुरती है साय चुने के घर स опас है चुने मैंने के ठीकटियर desafortunité किर आपके डैंस , Sail बोटीर अपारी खूराता मींतिल, अरगलते है he's coming like army of one leg कर दोडन कर दोड़को अकूएमन कर दो तेंठा ऑूपकियों थार बिल्त कर देंग। हमारे अरिया में घुषके हमें मरने की हिम्मध कैसे होई हम हिंदूस्तानी, हमारा खाना हिंदूस्तानी, हमारे संसकार हिंस्तानी तेरा प्लड क्यों हो बदल गया प्लडी फूर हमारे देश का नाम बदनाम करता है ए मैं, बॉने आइछ आइछ resilience मुर्मा नहीं हो नहीं नहीं झाल अायँ नायँ AYT तुझ जैसे दरिंदों की वज़े से आज कई बेकुसूर लोग विदेशी जेलों में सड़ रहे हैं ना अपने परिवार से मिल सकते और ना ही हिंदुस्तान वापिस जा सकते हैं शाम होने से पहले पासपोर्ट इंडियन एमबेसी पहुँच जाने चाहिए पूरी इज़त के साथ इन्डिया वापिस भिजवाओ वरना याद रहे अपनी जान की परवा किये बना तुम्हारा ऐसे दरिंदे से लड़ना मुझे अच्छा लगा कीप टाप अब चले कियो प्यारे इतनी बड़ी खुश्खवरी की बात थी और तुम्हें बताने मुझे इतनी देर कर दी पूजा कंप्लीट नहीं हुए इसलिए लेट हो गया लाव लैपटाप मुझे दो साले का फोन है बहुत दिनों बात फोन है मैं इंट्रनेट कर देता हूं सब बात करने इससे जनम दिन मुबारक हो क्रिष्णा था यहां एक परी मुझे बहुत पसंद आ गई है वैसे वो भी मुझे बहुत पसंद करती है बस आपकी यहां का इंतजार है वैसे वो हिंदुस्तानी तो है न पक्की हिंदुस्तानी है उसका चाल चलन हमारी सभेता अरे बिलकुल परफेक्ट है बैदा यहीं हुई है लेकिन संस्कार हमारे जैसे ही है और पूजापाट करती है कि नहीं शनीवार के दिन डे नाइट यहीं काम करती है वो तो उसके साथ वहां क्या कर रहा है यहां देकर आना हमारी परंपरा के अनुसार लड़के वाले पहले लड़की देखने जाते हैं सौरी बेटा हम सब वहां पहुँच जाएंगे टिकेट भिचवा दो हाँ ठीक है दादी मा एक अफते के अंदर सब को पुला लेता हूँ एक अफता इतना ले हो एक अफता बहुत दूर है कम से कम फोटो तो बेज दो हमें उने देखना है मामा फोटो देजिया ना मामा ओके ओके dobrze वाव शवक्षिस मॉप्दी यह शेक्षी घ्राथ तक्षिस्य हुष्छी वाउपा तब्धेस्टाथ तक्षिस्टाथ वाउपाइने में तो ठीक ठाख है एक बार मिलने तो दो तो उसके बाद आएगा मसा मामा की किचाहि करेंग है sorry sir your family tickets are cancelled कैंसल्ड, हू दिट इट, इट्स मी, मैं मलिक, डील्स मलिक, वे वियाद, इस वक्त हम कहा हैं, हम दुबई में हैं गुरु जी, हेलो, मैं इस वक्त तुम से लोकेशन के बारे में नहीं पूछ रहा, सिचुएशन के बारे में पूछ रहा हूँ, जिसकी फैमिली इतनी कल्चर हो, उसकी शादी हिंदुस्तान में नहो, नो, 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 देश का आयोडीन नमक खाया है इस मलिक ने, गद्दारी बिल्कुल नहीं करेगा, दुरु जी, इधर हो या उधर हो, शादी आखिर शादी ही होती है, कैसे हो सकता है क्रश्णा, वहाँ बारात, मंडप, फेरे और सिंदूर और यहाँ पर रोटी, बोटी, कीमा और तंदूरी, हाँ कैन इट बी सेम, वहाँ पूजनी के लिए देवी देवता है, यहाँ किस की पूजा करेंगे, उसके लिए तो यहाँ पर वो, यानि जहाँ हमारी संस्कृती है, वहाँ उसका महत्वा और बढ़ जाता है, Be a Roman in Rome and not, पागलपन की फिलोसाफी मेरे सामने मत बताओ, प्लीज, विदेश में पली बढ़ी लड़की के खातिर, तू अपनी संस्कृती को छोड़ देगा, और पता है क्या, ग्रैंट पाटी अरेंज की है मैंने, दूसरी कांट्री से भी मेरे रेल्लटिव्स आ रहे है, तुम्हारी फामिलिका बारी है, वो लोग यहाँ नहीं आ रहे, हम लोग ही वहाँ जा रहे, तो क्या मैरेज यहाँ नहीं होगी, इंडिया में होगी, येस, मै मैंने ही फिक्स किया है, तुम पागल हो गया, बुढ़े खूसर कहिंके, बीना सी इंके बफ एलो, अच्छी है, माफ कर दीजिए, ये तुम्हारे गुरु जी के साथ बत्तमीजी किये जा रहे, और तुम जीब दिखा रहे हो क्रिश्णा, ने हा, गुरु जी से बत्तमीज करती है, क्रिश्णा, तुम खुद को समझते क्या हो, शादी को यहां से वहां क्यूशिफ्ट किया, यहां पर शादी के कुशिव पलोबार लड़किया बिक्नी पहन कर बीच पर नासती है, लेकिन वहां दूलन महीनों गूंगट में रहती है, यहां मैरेज रेजिस्टर प यहां पर तो ओके कह दिया, लेकिन वहां कुछ घरबड किया तो क्रिश्णा, यह थोड़ी सी शॉर्ट टेमपर है, पारा कब चड़ जाएं पता ही नहीं चलता, लेकिन इससे मैं आपको बचा कर रखूँगा गुरू जी क्या बात है, सब कैसे हो, और क्यों भई मुख्या कैसे हो तुम, कितनी ताजा ताजा मजलियें सजागे रखिए, वैसे कहते हैं कि दरिया हमेशा खजाना नहीं उगलता है, उसके लिए जाल बिशाना पड़ता है, इसने अपना काम समल के किए तुम आपको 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 क्या करो, मौत तो एक दिन सभी को आनी है, लेकिन आपके यहां आने का मकसद, आरे तुम लोगों के खातिर पूरे दिल्ली मश्यतरंज के बिशात बिशार के मैंने, मिनिस्टर साब खुद मिलने आया है, नमस्ते भाई साब, नमस्ते, सिर्फ आप लोगों की भलाई के लि तक जाएगा, इसलिए कोड में जाकर तुमको कहना है, कि जीतेंदर का इस केस से कोई लेना देना नहीं है, बस इतना जाही काम कर दो, उसके बाद कोई तकलिफ नहीं हो, और अगर इंकार किया तो पीछे जीतेंदर के लड़के ख़रें, वो अपना काम जानते हैं, इसमें ज्यादा सोचने वाली क्या बात है, तुम तो जानते हों, मैं भी इलेक्शन लड़ सुका हूँ, पॉल्टिकल मारवत सिदैर मतलब खुद की जान को खत्र और ये बात तुम जानते हो, अगर वो लीगली आजाद हो जाता है, तो इसमें तुम्हारा क्या जाता है, थूप! इन जैसे धोखे बाजों के लिए तुने अपना थूप बरबाद किया, अरे ये लोग तो हमारे थूप के लाइक भी नहीं है, ये केस किसी भी सूरत में वापस नहीं लिया जाएगा, ये जाओ सब अपना काम करो, एमपी को साथ में लाकर केस वापस लेने को कहता है, जी तेंदर, तुम यान क्यों आए, मामला सुला जापस नहीं है, जी तेंदर, तुम यान क्यों आए? ये अब तुमने क्या कर दिया, तुम्हें ने कहा था न, सेंटर से मिनिस्टर को बुलाओ, मैं कॉंप्रमाइज करवा दूँगा, इसलिए एक चांस दिया, यहां यही होने वाला है, मैं पहले ही जानता था, देखो, को बढ़ी हो तुम पहले हैं, वाला है, आए यूँवारी, यहां यहां वाले हैं, यहां यहां, जी स्टराजों यहां यहां भबकर ओम्हां यहां यहां अाव्भावाराइज लगवारा पुम्हां यवाराइज विशध। हुआ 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 है है सब्सक्राइब पॉलिटिक्स में ये सब कॉमन है मैं समझ सकता हुआ है लाशें समंदर में टूप जाएंगी कोई सबूत नहीं बचेगा गट मैंने सब को मार दिया कोई शेक नहीं लेकिन वो और तो फिनिश हैं तुम लोगों ने गिफ्ट खरीदने का जो प्रोग्राम बनाया है इसका बिल देखके में उपर ही चला जाओ तुम्हारा दिल इस लड़की से जुड़ा हुआ है ये तुम्हारे घरवालों को बताना है इसलिए देशी मसाले में मिक्स करके उन लोगों के सामने पेश करना है मैं सिर्फ अपना फर्ज निभाऊंगा कोशिश करूँगा जितना मेरे हाथ में है आगे तुम जानो ये जाने और परिवार में ले देखो बेटा हम लोगों को उनका दिल जीतना है इसलिए गिफ्ट आ रही है औरों को सम्मान देना तो हमारे देश की प्रता है ये बताओगी मुझे आपको क्या इतना भी पता नहीं है फॉरन कंट्रीज इंडिया से आगे है देखो बेटी नासा वालों ने रॉकेट भेजा जरूर लेकिन उसे बनाया अब्दुलकलाम ने ये दिमाग सिर् सम्मान की उम्र इतनी छोटी होती है क्या स्नेहा गुरुजी से फिर बत्तमीजी क्रिश्णा तुम्हारा रियक्शन बहुत लेट आता है थोड़े पहले आ जाती तो अवा का रुख देखकर छत्री पकड़ना मैंने आप ही से सीखाए गुरुजी जो गुरु सीखाएगा वही चेला सीखागा ओहों करेक्ट है वैसे इसे कितनी लेंगुज मालूम है यह एयराउस्टस है ना इसे बहुत सी लेंगुजी जाती है ओहोँ मधर लेंग्वेज को अधर लेंग्वेज से डॉमिनेट कर दिया है इसने क्रिश्णा एक काम करते है इसकी भाशा से हमारी और तुम्हारी भाषा तो सत्यानाश हो रही है तो इसे बचने के लिए मैं तुम्हारे कान में ये रूई के गोले ठूच देता हूं क्रिश्णा ये मुसीबत का पिटारा तुम्हारे गुरू के ऐसे बन गए जयला हुआ क्रिश्णा तुम तो बच गए लेकिन इसकी गालियों से लगता है मेरे कान के परदे फट जाएंगे तो आप अपने कान में रूई टाल दीजे गुरू जी इस विकट सिचुएशन में परिश्णा नहीं मैं अपने आपको कैसे सम्हालों भलाई इसी में है कि मैं अपने अपने धकन बंद करके पढ़ा रहूं कि कि के अ अ करने करने लुटे एंग कि भाग कर कहां जाएगा साले तू जहां भी जाएगा मौत तेरा पीछा नहीं छोड़ेगी कि यह वाइज एक मेरा हिलागा है मेरी इजासत के बिना यहां परिंदा पर नहीं मार सकता है जो मैं मोत का सोधागर हूं है अएप बट्ष व Like K अए! अशो कर देरो कर देल करने देल कर दुर कर देल कर देव कर देव इसे नजदीक के होस्पिटल ले जाओ सेया तुम जाके गाडी में बैठ जाओ सेया जाओ कर दोल्ट सकते हैं सेया जाओ सकते हैं में जाओ में जाओ जाओ स्याओ करेद करें वाई जता करें वाई करें 9 करें 6 8 झां झां 4 झाल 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 गाड़ी पीछे ले लो सड़क के बीच ओबीच मार रहे मुझे अपना पता दे तेरे घर में कुछ के मारता हूँ मेरे अंदर एक बुरी आदत है इस्जत देने वाले को जिंदेगी और आखे दिखाने वाले को मौत देता हूँ चाकू दिखाकर कान भटने जैसी आवाज में बात करने वाले को देखकर मेरा दिमाग सटक जाता है याड बेटा यादा तुम भाजकर हो तुमने पैचान लिया बेटा तुमारा यहां ठेरना ठीक नहीं है यहांसे चले जाओ यहां मत रुको फिकर मत कीजिए मुझे कुछ नहीं होगा यह बताईए आपके यहां सब कैसे हैं हमारे कृष्णा रावानन सब ठीक ठाक है ना हां हां सब लोग ठीक थाक है गुरुआयर की रात को राघो जी की बेटी की सादी है तुम यहां पर आओगे तो उनको बहुत अच्छा लगेगा अच्छा उनकी बेटी की शादी है उनसे कहना कि मैं जरूर आओंगा ठीक है बेटा बेटा काफी बक्त जाया हो क्या टायर पसंद है क्या इसे यहीं पर भड़ी रहने दो वक्त आने पर उपर पहुंच जाएगा मैं चारे उम्रद अराज है कहां सोएंगे कोई दूसरा ओप्शन बता ना तुम्हारा कोई अपना होता तो तुम यहीं करती गया चलो तीसरा ओप्शन बताओ मेरा चेला मेरे बारे में कितने ओप्शन सोच रहा है वेरी गुट कहीं से चौब लाकर इसके ठुक्रे ठुक्रे करके खुटों को खिला देते हैं अरे फिंगर प्रिंट से हम पर केस हो गया तो तो जाकर गलफ्स ले लो कोई सपास भी मज़ेगा यह आइडिया तो बहुत यह अच्छा है गुरू जी आप कब जागे बिलकुल सही वक्त पर जागा वाट डिसकेशन इस गॉइंग और यह मैंसा बिलकुल वही कह रही थी जो आपके कानों ने सुना मैं सिर्फ सुनता ही नहीं कृष्णा उस पर अमल भी करता हूं तो फिर आप यहीं लेटे रहने के लिए मेरी नाग तुड़वा कर चार कंदों पर तुम इस शहर में आयो है इस बारे में बार पीट के बारे में रागो जी की बेटी की शादी के बारे में किसी से कुछ मत कहना क्यों क्या पता कौन हमारा दोस्त है कौन दुश्मन बेटर इन बातों को हम राजी रखें सर कौन है वो पूरी पुलिस फोर्स लगा दी है उसे ठूड़ने के लिए वो बचके ने निकल सकता जैसे हमारे शिकंजे में आएगा हम आपको सौब देंगे किसी ने पैसे जमान ही करवाये ट्रीट्मेंट जल्द ही शुरू करना होगा बीपी भी काफी लो है पैसे मिल जाएंगे मेरा बेटा सही सलामा थे इसलिए अब तक मेरा बीपी कंट्रोल में है वरना जानते हो क्या होता अपनी गाड़ी में वो अकेला था वो मिल जाएगा हमें? सर्फ दो दिन में उसे एक से मैले का कोई ठीका ना? उसे ढूंड रहे हैं सर वो वाइज एक से बाहर नहीं निकलना चाहिए सर देख ते ही उराद हो से यहां बुलाने की क्या वज़ा है? दादिमा, मैं आपको दुख नहीं पहुँचाना चाहता मेरी खाईश है की मेरी शादी हमारे पुष्टैनी घर में इसके परिवार से बात करने के बाद ही मैंने ये कदम उठाया शादी यहां पर होगी तो हमारी परंपरा कायम रहेगी हम सबकी भी तो यहीं इच्छा है ना और वैसे भी साले साब जो बात कहने वो गलत भी तो नहीं है ठीक है बेटा शादी होने तक मुझसे पूछे भी ना तुम कोई भी काम अपनी मर्ची से नहीं करोगे सीता राम जैसी चोड़ी है तुम्हारी डायलाउग तो पुराना है लेकिन आज भी लाख टकिका है आपकी तारीफ मैं हूँ डील मलिक गुरू अफ क्रिश्ना दस मीटर में खत्म हो गये गुरू कैसे बने गुरू को आप मीटर से मत ना पिए मैटर देज आप लोगों को देखकर ऐसा लगता है जैसे आप लोग अभी अभी दुबाई से आए हां तो वक्त आ गया है मेरा जलवा दिखाने का मेरे दिये हुए ड्रेस को पहननी के हर अच्छे बुरे दिन अक्सर दिमाग में स्टोर होकर रहते हैं यह मलीक इसे शादी के लिए लंडन से उठा कर यहां क्यों लाया यही सोच रहे होंग आप मेरे दिल में मेरे ख्यालों में सबसे पहला शक्स ये था मैं येस माइफ्रेंड टेक दिस ओपन ओपन यूट यार क्या है यह नाइटी यह किसी को दे नहीं है क्या नौ आपके लिए समझ में नहीं आया ना आपको आपको वाइन बॉटल या शेविंग पैक देता तो वाइन पी जाते या किट से दाड़ी बनाते लेकिन इसे आप बहुत ही संभाल कर रखेंगे जब भी आप इसे देखेंगे तो मेरी याद आपको आती रहेंगी थ्रिल फिल द थ्रिल आई मैं इनका क्या करूंगी? मैं जानता था आप यही सवाल करेंगे आपको लिप्स्टिक नेल पॉलिश या कुछ और देता तो इस्तिमाल कर लेती लेकिन इसे ना तो आप इस्तिमाल कर पाएंगी न भेख पाएंगी जब भी इस चीज पर आपकी नजर पड़ेगी तो इस ड पीशट को पहनोगी ये तुम्हें टाइट होगा तुम्हें याद आएगा कि तुम हाथी हो फिर दुबला होना चाहोगी लड़कियों को फिट लड़के पसंद आते हैं हवा का गुबारा नहीं टेक इट फिल करो कि तुम स्लिम हो गये हो दो सो ग्राम वजन उसी वक्त कम हो जाएगा इस लाइक योगा हाई आंकल हेलो गुड कल्चर एक भारतिये ही गुड कल्चर की वैलू जान सकता है क्या है ये काड़ा अंकल क्या कहा कफी क्यू नहीं लाई हम सब भी हमेशा सुबह सुबह कॉफी पीते थे आंकल आपसे थ्रिल का मतलब समझे इसलिए काड़ा ले आए तुम मुझे थ्रिल दे रही हो हाँ अंकल फील दे थ्रिल हाई आंटी क्या बात है क्या है आज गर्मागरम ए जी दोसा ये क्या है मुझे कहने के वज़ाए हाथ ही जला दिया छिल है जी अच्छे खाने को पहले फिल तो कीजिए यहां तो मेरे कॉंसेप्ट का सब पर गलत असर हो रहा है ममे अरे जिंगल बिल यहां स्विमिंग पूल है क्या नहीं लेकिन घर के पीछे कुवा है ओ विलेज स्विमिंग पूल आई लाइक इट ब्रो चलो बताओ कहा है कुवा कितना गह रहे आप खुदी कुवे में कूच जाएए ना आपको गहराई का पता खुद बखुद हो जाएगा बॉडी के साथ ब्रेन में भी भूसा बराए क्या यह चर्बी क्यूपाल रखी है स्विमिंग करके कम कर सकते हो तो फिर आप मुझे स्विमिंग सिखाई है ना अंकल वाट जो यू मीम वालेंट होने के क्या ज़र्वा थी अंकल कहा है बेटा अंकल मुझे कूए में तरना सिखा रहे है यह क्या कर रहे है गुरु जी आपकी वज़े से पूरा पानी खराब हो गया नहाने के लिए को इस तरह कूए में छलाग लगाता है क्या उस बुल्डोजर ने मुझे यहां धकेर दिया मुझे यहां किसी भी तरह से प्लीज निकाल लो खुए में मचलियों को मार दिया और खुद जिन्दा बच गए मैं बच गया इसके लिए कितनी खुश है ये क्रिश्णा मैंने सही कहना बेटी मुझे इतना प्यार जो करती हो वैसे अंकल से हम लोग भी बहुत कुछ सीखना चाहते हैं जैसे कि योगा और कराटे इसमें कौन सी बड़ी बात है तुम आज ही से शुरू हो जाओ तुम्हें मुझे पर जुल्म ढ़ाने का बहाना मिलता रहेगा साइलेंस क्या समझ रखा आप लोगोंने क्या ये जोकर नजर आते हैं एक जमाने में पूरी मुंबई का माफिया इनके पॉकेट में रहता था फिर इन्होंने भाईगिरी छोड़कर रिक्षा चलाना शुरू कर दिया अभी रिक्षा का भाड़ा बढ़ गया इसलिए ये बहुत मशूर सलाकार बन चुके हैं क्या कहा हम मैं? भाईगिरी छोड़ दिया इसका मतलब ये नहीं के ये कुछ नहीं कर सकते ये बहुत को चुकार सकते हैं अगर आप मुझसे सच पूछें तो आप एक हीरो है ये तुने क्या कह दिये चले कैसे कैसे करेक्टर बना दिये मैं ज्यादा बोल गया तो आप लीपापोती कर लो ना तेरे घरवाले वाइलेंट होते जा रहे हैं इस तरह से आय मत कर मुझे तेरे घरवालों से डर लगने लगा है आपकी मामा जी ने उस ठकलू की जान बचा ली वड़ना आप उसे मरने देथी कोर्स यार इतनी जल्दी नहीं मरेगा लंबी उम्र है उसकी पैसे कुवे में उसके मरने के चांसे बहुत थे मामा जी के होते हुए वो बटला नहीं मर सकता है चाहे हम कितनी भी कोशिश कर लें सही का क्यों ना फिर से ट्राइ करें क्या कहते हो कैसे भारेंगे इस पर क्या करेंगे इसे घॉंप देते हैं आरिया पार का पैसला हो जाएगा लिए लेकिन उसमें घॉंपे का कौन तुम सबने ओपने कोशिच कर ली अब मेरी बोरे नहीं मेरी बोरे साइलेंस पहले भाई क resultado मेरे बोले भाले चेहरों के पीछे इतना शैतानी दिमाग, लिल छोड़ूंगा इने, अरे यहां क्या प्लानिंग चल रही है, महमान के बारे में को ऐसे बोलता है क्या, कितना अच्छा दिल है इसका, जुग जुग जीओ मेरे लाल, वैसे वो इसी के लायक है, काट डालो उसे, य यह फैमिली कल्चर नहीं, बलकि बहुत बड़ी माफिया फैमिली लग रही है, जब भी वो लड़की गाली देती है, तो वो आ कर देता है, मुझे अपनी जान खुद ही बचानी होगी, अलो गुरू जी आ जाईए, ब्रेक्वस्ट तैयार है, मैं ब्रेफास ची कर रहा हू मैरीज लिस्ट भिजवा देना कृष्णा, मैं सब अरेंच कर दूँगा यह हमारे घर के सबसे बड़ी है, नमस्कार, अरे बैठिये न माजी, आप तो शर्मिंदा, हमारी सब कुछ यही है, और बात की सब हमारे घरी मेबर्स, नमस्कार, अच्छी बात है मेरा नम ब्रिजश्वर राव है, मैं भूत पूरू कलेक्टर भी रह चुका हूँ, मेरी बेटी ने बिना मुझसे पूछे, आपके बेटे से शादी तैकर ली सॉरी राग मैं समझाती हूँ बेटी, आज इस घर में जो खुशिया है, उसकी वचे आपकी बेटी है, यह हमारी खुश नसीबी है, कि आपकी बेटी हमारे घर आ रही है, कुछी दिनों में इसने हमारा ऐसा दिल जीत लिया कि लगता ही नहीं यह हमारी बहू है यह तो बहुत खुशी की बात है, उमीदे आपको इतराज नहीं होगा, अब बेटी की पसंद में मुझे क्या इतराज होगा, आने वाली बारा तरीक का शुब महुरत है, उसी तिन इनकी शादी तै कर देते हैं, जैसी आपकी मर्जी, वरह लक्षमी नरसिमा स्वामी हमारे कुल देबता है, दुला दुलन का शादी से पहले उनसे आशिर्वात लेना हमारी परमपरा रही है, उसके बाद ही शादी संपन होगी, बिल्कुल माजी, आपकी हर बात मेरे सारांखों पर, हम चाहते हैं, अरी यह क्या, यहां तर काय और आप दुले से नहीं मिलना चाहें दामाद जी, कृष्णा को बुलाओ तो, कृष्णा, नमस्ते, कैसे आप, आप बात कीजी मचा भीजवाता हूँ, तुमने जितंदर के लड़के को क्यों बारा, वो किसी घरीब की जान लेना चाहता था इसलिए, एक शैतान को ललका रहा है तुमने, उसके खिलाफ ही देने वाले चार लोगों को उसने बोरी में बंधवा कर समुद्र में फैकवा दियाता है, और आज तक उसके गुनाह को गोड़ी साबित नहीं कर पाया, इतना ही क्यों, पूरी सरकार उसके आगे लाचार है, यानि कानून कुछ नहीं कर पाएगा, तुम जानते हैं, जानते हैं, तुम ठीक हो ना, आए, यह हमारे रागवजी है, छोटे मालिक, आप इस शादी में आये हमें बहुत खुशी है, इसे आशिर्वार दीजिए, नमस्ते मालिक, विश यू है पी मारड लाइफ, थैंक यू, अपी मारड लाइफ, थैंक यू, हापी मारड लड़के को आपने अच्छा सबग सिखाया ऐसा मारा के सीधा होस्पिटल महुचा दिया यह कैसी बातें कर रहे हो तुम छोटे मालिक यह मेरी होने वाली पत्नी तो आज पार्टी में रॉनक भी खेर दीजे मालिक आपके साथ हम लोग भी डांस कर लेंगे सॉरी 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 माप किर गए है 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 वह मेले इसी होस्पिटल में अड्मिट है अरे खेरोग जिलमययक मेरी है यह कि साथ जलतें कि अड्नी टेकान कि आ सकतले कुंट ठाह्या ठाह्टskरण। उपर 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 कर देनी जाए सर, क्या है? चुपके से कदम उठाने में ही समझता रही है वो क्यों? दुश्मन से बदला लेने के लिए केस को दबना होगा आपके बेटे ने पश्चाताप में आकर सुसाइट कर लिया है ऐसा केस में दर्च करूँगा पश्चाताप मेरे घर में बताई उसे कब मारना है सर? क्या? डॉकियाट की हादसे के बाद सिगिनल की वारदात का वो फूटेज और हॉस्पिटल की वरदा का फूटेज दोनों मैच किये नो डाउट सर दोनों इकी आदमी है माजी आपने जो दिन बताया है पंचांग के अनुसार वो सर्वस्षेष्ट मूरत है हम ये विवा उसी दिन रखते है अच्छी बात है हाँ तो समधी जी आपको इतराज तो नहीं इतराज तो नहीं है लेकिन जैसे ही सोचता हूँ कि मेरी बेटी दूर जा रही है तो मुझे तकलीफ होती है अगर आप इजासत दे तो मैं अपनी बेटी के साथ कुछ पल बिताना चाहता हूँ ओहो इसमें इजासत की क्या जरूरत है आप तो शर्मिंदा कर रहे हैं किया रहे है आप मार सुटु commanded बेलोडिक ये क्या है जीतेंद्र नए C.M. को मुबारक बात देकर मेरे गले लगने के समय में इस तरह का हादसा हो गया तुम में इसमें शामेर ये क्या कह रहे हो मुझपर शक्का रहे हो देखो मुझपर ऐसा बेबुनियाद इलजाम मत लगाओ जीतेंद्र सर छोटू के कातिर का पता लग गया है सर आप इस तो कर जा रहा है आप इतने डेंस क्यों है यह शादी नहीं होगी बेटा क्या क्या रहें डाट क्रिष्णा ने जीतंद्र के लड़के को मारा है यह एक मामूली सी बात है क्रिष्णा ने उसे मौत के घाट उतार दिया है एसा नहीं हो सकता आई नो अबाउट है नो आर्गूमेंट्स यह शादी नहीं हो सकती बेटी स्नेहा स्नेहा सर यह वही है जो सिगनल पर उससे बात कर रहा था इसकी लड़की के शादी में वो यहां आया था सर छोटे का खून होने से कुछ देर पहले उससे यहीं देखा गया था सर कहां है वो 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 यादा यहां क्या हो रहा है यह लड़की कौन है बेटी तुम यहां से चन्थ जाओ कहां है वो बेटी यहां मत रुको कौन है वो वह मैं पहले प्रपोस मैं नहीं किया था अब हाथ यह यह अब हुआ है अब विएक के मामले में अब सब कुछ आपको कि अपने की जीजा पर पहुंचना है लड़की वाले पहुंचे के नहीं जरा पूछो आँ करें किवा किवा अप्र वर्ण नाओ अप्र अप्र किवा जाएब झाएब तुम धूएएब एक रच का रचितव झाएब करने अधितव साफे था भाएब पाल को रचितव फिल्डितव प्राफ़ विल्डित प्राफ़ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो धुद, एक रिए! यह जोग Gजाएएएँ रड़ी है लचिस्टाएँ वह वह उजाएएँ अटुको, आप सुमेदो इपको... लचिस्टाएँ... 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 पाल ऐसन sigen ए्योर ए्योर प्योर ए्योर ए्योर जिल व्योर लेुट ए्योर sendiri लेभावत अबंध जी देन शीं बनस्पिक अलो मक्सद पुरा हो गया, अब जाकर सीम को मुभारकबाद दोर ये बात उनके सामने रख देना, बाकी भैस सवाल लोगा, मैं वो नो यहाँ पे मेरी प्यास पुछी नहीं है, कोई भी जिन्दा नहीं रहना चाहिए सब की लाश यहीं रोड पे बिचा दो, मेरे छोट को मारने वाले के परिवार में कोई न बचे इन सब की चिता एक साथ देखनी है मुझे यह बगवार प्झेभा यह मं वियात है हम आर्दूलताचे अभयमुगा चेडुदेगा नरिके खर्मकत्रम चलरेगीन दोका प्रणयमुगा आप लोग घबरा क्यों रहे धरती भाड़ कर शेर निकलाया है अब हर एक के साथ इंसाफ होगा संद्डरा कि Сам है इंसाफ है हई हाई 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 हिम्मत मर्दा तो मददे खुदा क्या चाहे आस्मान में रहो चाहे पाताल में तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूँगा किसी का एक बाल भी बाका हुआ तो दूसरे बेटे की तरह तीसरा भी जिन्दा नहीं बचेगा मैं हमेशा गुम्नामी के अंधेरे में खोया रहता हूँ लेकिन इंसाफ के लिए अपनी जान की परवा ना करते हूँ सबसे आगे खड़ा रहता हूँ और जब मैं आगे आता हूँ तो इमोशन्स नहीं चलते फिलिंग्स नहीं चलती कैलकुलेशन नहीं चलता मैनिपलेशन नहीं चलता समझा देना उसको सेंट्रल में हो या स्टेट में रूलिंग में हो या उपोजिशन में देश में हो या विदेश में जुर्म के खिलाफ मुझे ही पाएगा Once I step in, history repeats ये जो इन दो परिवारों के दुश्मनी है वर्षों पहले तुम्हारे दादा जी के जमाने से ही शुरू ही थी बेटा इन में से जो भी कोई एक जीत के करीब पहुचता है तो दूसरी तरफ चिता जोती है पता है पहले वाले को तो हॉस्पिटल में और दूसरे वाले को हमारे सामने बे रहमी से मारने वाला तुम्हारे पिता का दुश्मन है वो किसी को नहीं छोड़ने वाला हाँ चिता को देखकर हम डरने वालों में से नहीं है वही डर कमजोरी के निशानी है उसकी फैमिली का खात्मा कैसे करता हूँ देखो तुम क्या कर लोगी तुमसे कहीं ज़्यादा बादुरों को वो मोत के घाट उतार चुका है मोत का सौधागर है वो तुम्हारे दादा जी को अपने बच्पन में ही मोत के घाट उतार चुका है उसका अस्ता कोई कुछ नी बिगाड़ पाया उसका एतिहास इतना खोफ ना कहे कि मैं तुम्हें क्या बताऊ राजनीती ने अपनी पावर बढ़ाने के लिए तुम्हारे पिताजी ने बहुत कोशिश की अपनी पूरी ताकत लगा कर वो अपने भाई को MLA बनाना चाहते थे ये बात सच है कि मैं आपके सपोर्ट से MLA का सीट जीत पाया था लेकिन आपके भाई लोग इसका गलत फैदा उठा रहे हैं ये अच्छी बात नहीं है ना सर इस बार अपनी कोशिश से मैं सिर्फ चाह टिकेटी कनफर्म कर पाया और टिकेट नहीं मिल पाई कुछ है मेले हमारा सपोर्ट नहीं कर रहे हैं सर आखरी वक्त में हमारे पीठ में छुरा गोपा है आप सब चाहे पीजिए भश्पन से यही सुनता हा रहा हूँ से इन प्रॉब्लम पिकट के लिए मेरे पिता जी ने करोड़ों रुपे खर्च किये सब लोग मतलब की बाते करते हैं इस बार भी वही प्रॉब्लम आ गई है बापा लगता हमारा पैसा वेस चाहेगा फसूल लूगा दुबारा फिर कोशिश करूँगा मैंने हार मानना नहीं सिखा है पता है मैं क्या करूँगा अपना मतलब लिकानले के लिए तुम जैसे कमीने लोग हमारा इस्तेमाल करते हैं अब अगर दूसरी लाश नहीं देखना चाहते हो तो मेरा काम करो मैं मेलेज को समझाएंगे सर आपका कम पूरा करेंगे सर मैं भी पूरी कोशिश करूँगा इन्हीं जाने दो भाई देखते हैं यह क्या कर सकते हैं कौन कितने पानी में है पता चल जाएगा मात का तांडव देखना है तो बताओ या मेरे भाई को जिताओ रुके रुके बेटा इनसान सुखी रोटी खाकर भी किसी तरह जी लेता है औरों की भलाई करने वाला ही सच्चा इनसान कहलाता है अपने स्वार्थ के लिए कोई रंग बदले वो गलत इंसान होता है याद रखना जो खुद तकलीफ जेलता है वही दूसरों की तकलीफ को समझ पाता है और यही कारण है कि यह सारे लोग मुझे अपना मानते हैं और मुझे यहां तक पहुंचाएं हैं मैं यूही नहीं इन लोगों का हम दर्द बना हूँ इन पर कोई जुल्म नहीं होना चाहिए बेटा हाँ जैक कालीमा जैक कालीमा चुब लोगों के जुब लुबज है जो चट्ब लोगों की और दूख स्टावाँ है अज violation कि एक है जा करो टूबального क कि का तर कि एक आरर्श CC हम लो कि जुल मेंगर नहीं एक चरम जो 묩ं प्तूर कि आर mr सुद वाथ Hey, कौन के नब तू? सबस्ट कर दोराग कि सस्ट कर दोराग कि अास्ट कर दोराग किसे विल उने प्रग्सार से थे में, भुछ से वे थैडे कि वे तक रभ भास अथ इंद ॉघ तक पुछ प्राग कि पूआ है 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 अब खुशी की धुन बजाओ बजयिए वाँजा देल्जा भाज़ कि अचापनें एंज याँजा वाँजाँ एंजु को जड़ हैं इंजा देली ढुश। थाँए वाँए जैप बाइए टॉब हैं पुश्टो प्रत अझार लुश्टो झालँश्टो भोचान से वब जचाने हैं वह चणये कर ऴट्क पते है है वह सबढये कर दो हम प्र posição प्रखए लुज दॉज गरम साँ desert कर फीजर बारे कर दो भुल ilए पर डहर साहरना हार बारे कहार भुल हिरक प्रणय को क्या खो ठसके को भी om बच्छुक करते दिए प्पार्ण कर दो अप्पार्ण कर दो दो सही जग झाल बहुत कर दो अपर अपर कर दो कर दोने पुर अट्ट कर दोगा कर दो कर दो कि अगा है कि खर टूब सह वार जघ्यों करते हैं कि खाफ दो पार जाओ कि खाफ खुआ हुआ और अब कि टो अबाद वह बे कि खोड़न कि खुआ हुआ पर दो में खुआ हुआ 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 Cai इसमें जो भी किया वो गलत है इसे हमारी कस्टडी में दे दीजिए पैसी को नहीं दोंगा मेरी बास सुनिये सर इसमें मुझे टश करतावše फ्लूट चूहों के आगे बजाना शेर के आगे नहीं समझता क्या लोग तुसे डरते हैं क्या हाँ डरते हैं मेरी बादशाही ताकत से हिम्मत है दे तु मेरा सामना करकर दिखा बादशाहत तो तुझे रिश्वत देकर भीक में मिलिये वो तो तेरे ब्लेड में है इनी ब्लडी फूर राजा माराजा पैदा हुए हमारे खांदान से और तुझ जैसे लोग हमारे यहां जूटे बरतन्त होते थे तुझ में सनक कभी कबार होती है लेकिन मेरे अंदर 2400 घंटे रहती है तू अपनी लिमिट से एक इंच भी आगे बढ़ा तो यहीं कड़ जाएगा फिर मुझे कोई नहीं रोक पाएगा तो अकेला आया होता तो माफ कर देता बैतरी इसी में है के तू अकेला आये जिंदगी हमेशा मौत से डरती है तू भी डर नहीं तो क्या करेगा मुझे मार डालेगा जो मैंने कहा है वो करने में एक पल भी जाया नहीं करूंगा यहीं जिन्दा कार दूंगा प्लीज सर मैं हार जोड़ता हूं प्लीज सर शांत हो जाईए सर सर एस्पी सहाब यह मेरे सबर का इम्तियान ले रहा है सिस्टम के रिस्पेक्ट कर रहा हूं इसलिए अब तक शांत हो आप इसे ले जाते हैं कि इसकी कहाली खत्म करो सर प्लीज आपके खिलाब सबूत भी ले है सर आपको हमारे साथ चलना ही होगा कमीने मेरे जिल से लोटते ही तेरी जिन्दकी खत्म हो जाएगी तेरे गड़ा फाड़ने से मैं ढर जाऊंगा है या करद साही में मत रहे शूटर हूं खोपड़ी खोलके रख दूंगा तेर मुठा मुठा तेरी एकतना है से धुछसीटे तेरह जांगें तेर्फों अप मैं करता थाया थाया आपके बगेर घर भी कितना उगास लग रहा था अगली बार हमें चोड़के मत जाना भाइया उस बारे में बाद में बात करेंगे अभी तुम जा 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 काना में प्रिश्णा वहां क्यों गया हमने जो इस घर के नियम बनाए है क्या आप उससे वाकिप नहीं है प्रिश अभी तुम जाओ अरे इसे कोई फर्क नहीं पड़ता इसके लिए ना हमारे परिवार में और ना ही हमारे दिल में कोई जगए है उसने कुछ नहीं खोया है खोया मैंने है हर पल डर लगता है कोई भी दुश्मन हमारे घर के दर्वाजे पर आकर दस्तक ना दे दे आज मैं सब के सामने एक जरूरी बात कहना चाहती हूं अगर आज के बाद इसकी वचा से मेरे परिवार पर आच आई तो मैं अपनी जान दे दूंगी बड़े मालिक यह आपके अपने बड़े हैं प्रागाव जी बोले मालिक आपने खाना खाया नहीं खाया मालिक देर हो गई है खाना खा लीजे और मालिक आप हूं हूं झाल झाल मिलसा ताय दिरगायो श्वान भावा यह सब क्या है आप भूल गए आज आपका जनम दिन है हाभी बादे मामा जी बागी सबी ने खाना खा लिया पता नहीं ये दिन दोबारा आए गाए नहीं ऐसा क्यों कह रहे हैं दो बार मौत आकर मुझे चू कर चली गई तीसरी बार पता नहीं अंजाम क्या होगा खुशियां कभी कायम नहीं रहती माना की खुश्यां दो पल के लिए रहती हैं लेकिन उन्हीं दो पल में दो सदियों की जिन्दगी जीनी चाहिए ऐसा मेरा मानना है देखिए आज आपका जनम दिन है ऐसे उदास बंत रहें बेहापी मालिक मिनिस्टर साहब आपसे मिलने आये हैं और एंपी साहब भी आपसे मिलना चाहते हैं बुला लू उन्हें मैं वहां खुद जाओं कि लो वह आ गया मैं उन्हें लेकर आता हूँ आप अंदर जाहिए अंदर जाहिए ना चाहिए है शुरू जाओ शुरू जाओ चलो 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 कि जनता अपनी खुशी का इजहार कुछ इसी तरह से चिला-चिला के करती है वैसे आपसे बात करने के लिए दिल्ली से मिनिस्टर साब आएवे हैं अगर आपके साथ उनकी डील पकी हो गई तो समझो चांदी चांदी तुमारी पोस्ट क्या है एंपी एंपी की ड्यूटी क्या होती है जनता की सिवा तो फिर दल्ले क्यों बने हुए हो यह तो मार रहे हैं वो मारेंगे नहीं तो क्या करेंगे उनकी हरकतें यह ऐसी हैं कि मार खाने ही पड़ेगी सुना अब मुझसे कुछ कहना चाहते हैं क्या बात थी बताईए तुमने एंपी पे हाथ क्यों उठाया उन्हें क्या आपने घर का नौकर समझ रखा है ही इस लीडर है बिन पेंदे के लोटे पॉइंट परा तुम्हारी मदद की जरूरत है हमें ना लूंगा ना दूंगा नेक्स्ट मुझे ऐसा लगता है कि तुम नहीं जानते हो कि मैं कौन हो उतना वक्त नहीं है मेरे पास और तुम्हें जानना मेरे लिए ज़रूरी नहीं है नेक्स्ट रिस्क उठाडे से डरते हो क्या डरता हूं और मैं बच्पन से ही अपना रास्ता खुद तेह करता है हूँ एक बार मैं ट्रेन को रोकने के लिए उसके सामने दोड़ पड़ा ट्रेन तेजी से आ रही थी उसमें भारी भीड थी दस इंच की दूरी परा कर ट्रेन रुख गई इसे तुम क्या कहोगे? रिस्क और क्या? यही हद्सा में फिर से दोड़ा रहा एक बार तुम ट्रेन को रोकने के लिए उसके सामने दोड़ पड़ी ट्रेन तेजी से आ रही थी ट्रेन में भारी भीड थी दस इंच की दूरी परा कर वो रुख गई इसे तुम क्या कहोगे? रिस्क कहोगा और क्या? जो ट्रेन तुमारे सामने ही वो कौने जानते हो? मैं हूँ अपनी तकलीफ लेकर जो आता है उसे मैं सीने से लगाता हूँ अपने स्वार्थ लेकर आता हूँ उसे मैं अपनी जूते की नोग पर रखता हूँ मेरी पावर क्या यह जाने बिना तुम उससे ऐसी बाते कर रहे हूँ पावर? तेरा? तू तो बिना एड्रेस बिना स्टैम का एक खाली लिफाफा है और मैं तनवार की नोग पर राज करने वारा पावर हूँ तू है लोटरी, मैं हूँ हिस्ट्री तुमारी हिस्ट्री मेरी हिस्ट्री की आगे दो कौड़ी की भी नहीं है अगर मैंने एक स्विच भी दबा दिया ना हवा के जोगे की तरा उड़ जाओगे अपने दिल की तसली के लिए जरा अपने उस फैन का स्विच आउन करके देख ले तुमुझे गायब करने की बात कर रहा है मेरा बाल तक नहीं हिलेगा लेकिन अगर मैंने तहाड लगाई तो तेरा नामोने शान मिट जाएगा मुझ में इश्वर की दीवी शक्ती और लोगों का विश्वास है जो मेरे लिए जान तक देने को तयार है आजमा के देख मेरे एक इशारे पर तेरे ही पाल तू सड़क पर तेरा मजाख उड़ाएंगे हिस्ट्री रिपीट होती रहेगी आइल टेक इट ऐस चैलेंज उसी राज में जिस राज में मैं अभी हूँ उसी कुरसी पर बैठ कर जिस कुरसी पर भी बैठा हो जिते अंदर को तुम्हारी जगा बिठा कर ही दम लोगा पूरी ताकत लगाते असेम्बली के गेट तक नहीं पहुँच पाएगा तू बीपी का मरीज जादा चिला मत हाट फेल हो जाएगा मेरा बीपी हाई होगा तो कुछ भी सलामत नहीं रहेगा मैं आ गई क्या बात है इस वक्त तुम या मुझे नेद नहीं आ रही है आप मेरी साथ बीच पर घुमने चलेंगे क्या इस वक्त जाएंगे यही तो सही वक्त है बीच पर घुमने का प्लीज बान जाएए ना इंकार मत कीजिए प्लीज, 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 अब भी रात हो गई, रात तो भी जवान है, लेकिन ये कोई टाइम है, इतने रात को बड़े माले कहां जा रहे हैं, रोमैंस करने तुम सोजाओ, अब उस तरफ कैसे जाएंगे, जाम, जाम, चलो, मुझे उठाओ, ऐसा लगता तुम मुझे प्रॉब्लम मेटा दो की, यकीन नहीं हो रहा कि प्रॉब्लम से आप घबरा रहे हैं, मेरी ख्वाहिश है कि आज की रात हम ऐसे बिताएं कि सिद्दगी भाहर ना भूले, हुआ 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 है इंकार कर रहे हैं, हाँ भाई साब, जब पैदा करने वोले कोई तराज नहीं, तो आप मना क्यों कर रहे हैं, आखिरा पैसे कैसे कर सकते हैं, हो क्या है ना, उसके कोख में फिर से लड़की है, ऐसा डॉक्टर ने कहा है, इसलिए गिरवाना चाहता हूँ, लड़की है तो इसमें गलत क्या है भाई साब, क्या मतलब है, पहले महनत करो, पैसे जुटाओ, फिर उसके शादी में सब लुटा दो, इनका कहना भी गलत नहीं है, लड़की तो पराय अधन होती है, और जब वो ससुराल जाती है, तो वाप कंगाल हो जाता है, सुनिया जी, कोई भी फैसला लेने से पहले, घर के बढ़ों से बात कर लेनी चाहिए, बहन जी, अभी तक तो इस घर में हमें लड़कियों की इस सूरत देखने को मिली है, वो फैसला लेंगी, आगे चल कर हमारे खांदान का नाम रोशन काउन करेगा, अपने खांदान का नाम रोशन करने के लिए एक चिराग तो चाहिए न, क्यों भाई साब, मैं कुछ गलत कह रहा हूं क्या, हां, देखे, ओके, इस बारे में हम लोग कल बात करेंगे, भाई साब थोड़ा भार चलेंगे, लेकिन मेरी बात तो सुनी, मेरे फोर्म में आप इंवेस्ट करने वाले हैं थो अभी तक लिखा नहीं, वो हमारे घर की बच्ची के साथ ऐसा जुर्म कैसे कर सकते हैं, मैं उनसे बात करूंगी, चलो, लेकिन मुझे लगता नहीं, उनसे बात करके कोई फायदा हो, है राजू, सामान अंदर लेकिया, अरे, समहल के चलना, कहीं फिसल गे तो क्या होगा, हां, तमस्य सासुमा, सबकी तबियत ठीक है न, सबका चेहरा इस तरह से उदास क्यों है, ओहो, आप लोग इस तरह से मुझे घूर करके को देख रहे हैं, बड़ी साली साब को देखो, वो भी नजर जुका कर खड़िये, अरे, साडू साब, आप इस तरह से उदास रहेंगे, तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, मेरे पापा जी ने ये कहा है, कि जब तक मेरी बहु चार लड़कियां पैदा नहीं कर लेती है, तब तक आ करके मुझे सूरत मर्द दिखाना, नीचे उद्रो बेटा, वेरी कर, जो बाहर जाके खिला, मेरी प्यारी बेटी है, मैं मार्केट जाके आता हूँ, आने में थोड़ी देर हो जाएगी, शाम को मिलता हूँ सबसे, तोफे लेकर आओंगा सबके लिए, आप जैसा कहा रहे थे वैसा तो कुछ नहीं लगा, मामा जी अब कैसे है, एक बार फिर से मुझे मामा कहके पुकारो, मामा जी, जाओ जाके खेलो बिटा, ओके मामा जी, तुमने मुझ पर हाथ क्यो उठाया, तुम कैसी हो, ठीक तो हो ना बैल, तुम बात-बात पर इस तरह मुझे बार क्या हो, तुझे टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, ऐसे दिनों में रोना नहीं चाहिए, तेरा बड़ा भाई अभी सिंदा है, अपनी जान देकर तेरी बेटी को बचाएगा, रागव जी, जी मालिक, बैन की कोख में लड़की है, इसलिए ये लोग अबार्शन करवाना चाहते हैं, ये बेवकु भूल गया, कि औरत नहीं इसे जनम दिया और आरत नहीं इसे बाप बनाए, इससे मुझे अतराज नहीं तो आपको क्यों है, मुझे अतराज है, लेकिन वज़य क्या है, एक नन्नी सी जान का खून करने की इजाज़त तुझे किसने थी, तो बाप में तो क्या आरे देखो, ये मेरे बेटे को मार रहा है, कोल याक्टे को मार रहा है, ये सब क्या है, ये क्या चल रहा है, क्या लगा रखा है, तुम्हारा क्या जाता है, हमारी बेटी है, उसके साथ जो चाहे करेंगे, तुम कौनों बोलने वाले, लड़की को जन्म से पहले ही मार देन कौन सी बड़ी बात है लड़की कल हम पर बोज बनेगी तुम्हारा क्या जाएगा गाउं की इज़त बचाने के लिए ऐसा किया तो वो गलत नहीं है धर्म है ये धर्म एक लड़की एक मा की कोक में पल रही है उसे मारने वाले का सपोर्ट करना बिलकुल खलत बात है इसे लिए पीटा इसे आसु पोचने के लिए मा चाहिए, बच्चे पैदा करने के लिए बीवी चाहिए, प्राखी बंदवाने के लिए बेहन चाहिए, फुमने फिरने के लिए कल फ्रेंट चाहिए, लेकिन बारी जब बेटी की आती है, तो नहीं चाहिए, यो, ये तेरा हिमायती है न, बुरे वक करने के लिए इश्वर भी माफ नहीं करेगा तुझे मैं दुआ करता हूं कि मेरे घर में सिर्फ बेटियां हूं घर में बेटी पैदा होती है तो लॉस का कैल्कुलेशन बेटे के लिए प्रॉफिट का कैल्कुलेशन अपनी घलतियों का कैल्कुलेशन कोई नहीं करता ची ब् बिनास्त्री के ये संसार नहीं चलता बिनास्त्री के जिंदगी नहीं चलती बिनास्त्री के उधर नहीं होता इसलिए किसी भी मर्त को और जात पर गधार वह जुड़ुँंगा ने I will show him the hell! क्या हुगा? बेल करवाने की सारी कोशिश नाकाम हो गई सबने हाथ उठा लिये अब जेल से बाहर आने का इंतिजाम आपको ही करना होगा MP ने भी मना कर दिया वो भी पदल गया मुझे महरा बना कर वो खोद दिल्ली चला गया तो फिर तुमने क्या सोचा है हमें बदला लेना है देखो बाई कितना भी महगा हो चलेगा लेकिन चीज प्यारी होनी चाहिए ताकि पहन कर ये खूब सुरत लगे बड़े दिनों बाद शॉपिंग बेनिक लिए है अगल, दर वासे को लुपिंग अगल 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 अगां अगल अगां, अगां गुपिंग अगल आम कि अीजे, सबी आते हो अगल अगल कि बखवान बचा ले उससे का था बेल नहीं हो पाएंगा गी तेद्मुर का बेल हो गया है बाहर आ गया है वो लेपी गेंपी को घबर कर दो कि घर आ गया हूँ सर्थ आपका बेल करवाने वाला अंदर है हमने इतने पैसे खर्च किये तो भी कुछ नहीं हुआ लेकिन उनकी एक आवाज रखा मेरे घर पर आकर मेरा नमक खाकर तो उसकी तारीफ कर रहा है मेरी बेज़ती करने वाले को मैं इसी वक्त दुनिया से उठाओ दूंगो है बाहर निकाल सर बेस्तर होगा क्या आप यह अंदर के ले जाएं मेरा चोटा भाई कहां है मेरा आप को मारा तो कुछ नहीं कर पाया तेरे छोटे भाई को मारा तो कुछ नहीं कर पाया तेरे घर के अंगन तक आ गया कुछ नहीं कर पाया क्या बोलता है कुछ करने का दम है तुझ में अगर है तो सामना कर I'm waiting मेरे भाईयों को मारने के बाद तु सोच रहा है मुझे भी माढ डालेगा तेरे नर्क जाने की सड़क तैयार कर रहा हूं तु आज नहीं बचेगा प्रुप जाए दिया डर्वत तैन इससे तेरे सामने नहीं मारूंगा जाए आज से तेरी बीवी ने तेरी जान बचा ली इस्जत की जिंदगी जीएगा तभी तु सर उठा कर जी पाएगा स्वार्ती बनके जीएगा तो जिल्लत ही पाएगा कितनी औरतों को विद्वा बनाया कितनी लोगों को ठगा तुने पूरे गाओं में देश्रत फेलाई तुझ जैसे को जीने का कोई हक नहीं है फिर भी तुझे आखरी मौका देता हूँ छे घंटे का वक्त है तेरे पास उसके अंदर इस गाओं को छोड़ दे वरना बचेगा नहीं तू Get out of my city छोड़े मालीक यह सब क्या हो गया अपके आखों में आसु क्यों है चलिए चलिए घर चलते हैं क्रिष्णा तुम्हें डर नहीं लगा जब भाई साथ में हो तो किस बात का डर दामाद जी हमारे लंडन जाने का इंतिजाम करो क्रिष्णा की पढ़ाई वहीं होगी और यह वहीं रहेगा इस देश से और अपने बड़े बेटे से दूर चले जाएंगे मेरे लिए तुम लोगों की सुरक्षा सबसे एहम है वेंकर जी को फोन करके कहो कि सारे इंतिजाम करके रखे माजी मुझे कहा गया कि आपको साड़ी पसंद है मुझे नापसंद होते वे भी मैंने पहनी यहां खाने को कहा तो खाया भगवान के आगे अपना माधा टेकनी को कहा वो भी किया लेकिन आप उनसे दूर जाने के लिए मत कहिए माजी यह जुल्म मैं नहीं सहपाऊंगी क्योंकि मैं उनसे प्यार करती हूँ यह हो नहीं सकता लेकिन क्यों मैं अपनी मा की मौजुदगी में ही शादी करूँगा तुम्हारे अलावा मेरी जिंदगी में कोई नहीं आएगी और ना ही मैं तुम्हारे साथ कहीं दूर भाग कर शादी करूँगा किसी को धोखा देकर उनका दिल दुखा कर तुमसे शादी नहीं करना चाहता मैं रेती रिवाजों के साथ तुम्हें अपनाना चाहता हूँ कितनी भी मुश्किले आएं मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूँगा मेरे दिल को छूने वाले ये सारी अलफाज आपके बेटे के हैं उसके साथ शादी का मतलब है मौत को गले लगाना लाचारों की रक्षा के लिए आपके यहां शेर पैदा हुआ है वो उनका फर्स है जो ऐसा फर्स निभाते हैं लोगों के दिल में रहते हैं और जो जुम सहते हैं उसे बुस्तिल कहते हैं कि याद कीजिए प्रश्टाचार को मिटाने के लिए यहां पैदा हुआ है एक लायन और दुश्मनों पर हुकूमत करने वाला वो है एक डिक्टेटर लौ एन ओर्डर को सही दिशा दिखलाने वाला एक रूलर माची देवता कोई भी अवतार ले सकते हैं आपकी छट के नीचे इनसाफ का एक देवता आया है उस भगवान को भी धर्ती पर हुनी वाला जुम तो दिखता ही होगा ना उसी जुम को जर से मिटा कर खात्म करने के लिए मेरे पती ने इस धर्ती पर जन्म लिया है आप उस देवता को पहचान नहीं रही इस दियोंने घर से बाहर रखा हुआ है ऐसा अन्याय आप कैसे कर सकती है आप घर की बड़ी है आप हिमत कैसे हार सकती है आपके इस गुरूर की वज़े से आज हो इस वक बाहर है दुनिया हम पर हस रही है उन पर इतना जुन करने के बावजूद हम पर कोई भी गस्टाता है तो वही पहुँचते है उनका बस शरीर वहां पर है उनकी आत्मा यही इस घर में है माजी यही पर है तुम्हे इतना बोलने की इजासत इसलिए मिली क्योंकि दामाद जी के दोस्त की वेटी हो मैं हार जोडती हूँ हमारी घर के समस्या से दूर रहो इसी ने भलाई है रुकिये मैं बात करता हूं माजी विदेश में पली बड़ी लड़की के लिए हमारी घर में कोई जगह नहीं है तैगा है चलि दो झाली जह बाता है च़तो धाता है तुम यहां क्या कर रहे हैं मैंने अपना जीवन साथी चुन लिया है वो इस दुनिया का सबसे अच्छा इंसान है घर वाले नहीं माने इसलिए घर छोड़ दिया अब आप भी बताएए मैंने सही किया न वैसे मुझे तुम्हें रोपने का कोई अधिकार नहीं फिर भी तु यह ठीक नहीं है तो ठीक क्या है बताएए ना देखिए आपकी दीदी को कुछ हुआ तो जीजा जी है आपकी दादी को कुछ हुआ तो सब के सब हैं लेकिन आपका यहां ख्याल रखने वाला कोई नहीं है मुझे आपसे महांबत है इंकार मत कीजिएगा इस बारे में मैं क हर हालत में पसंद है, आपकी बात है मुझे पसंद है, आपके साथ बिताया हर बल मुझे पसंद है तुमने सिर्फ इस गाउं का ही बाला नहीं किया, बल्कि इतने सारी अनात बच्चों को सहारा दिया है उन्हें दो वक्त की रोटी खिलाते हो, बटके हुए को सही रास्ते पर लाते हो, अट लिस्ट सिर्फ एक दिन के लिए अपनी पत्नी बनाकर, मुझे अपने कट्मों में चगे दे सकते हो, प्लीज वहाँ जाकर मैं भूल तो नहीं जाएगे जल्दी बैठी, जल्दी बैठी, बैठी, बैठी वह तुझे ढूंड़ते हुए यहां जरूर आएगा, काँ छोड़कर जाने के लिए उसने मुझे मजबूर किया था मेरी तब से संकी हुई है जब उसने मेरे काल पर तमाचा मारा था उसने मेरा घर तबाह कर दिया लोगों के सामने मेरी बेवज़ती की उसे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा मैं, खत्म कर डालूंगा मैं उस कमीने को कुल झाल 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 उसे ललकार कर बड़ी गल्दी कर दी, देख तेरे सामने शेर खड़ा है, वही सजा देगा तुझे दो मिनिट तो मुझे झाल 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 कर दो झाल झाल आपया मुगा, छेड़ुते जानारी के धर्मा खटकम, छेलरेगे नगोगा प्रणया मुगा बस थोड़ी देरो एक प्रणया माँवा अर्रणया यक्न देड़े से विल स्वेस्टेश ये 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 अश्या ये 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 हाँ ह्ञशे शेल शेटा शेका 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 कुछ? कुछ! ी धुछ? पहते हैं वचे बचाली चें श्वेता आँखे खोलो श्वेता देखो मैं तुम्हारे सामने हो श्वेता मेरी बाद सुनो श्वेता आँखे खोलो ना श्वेता गाड़ी ले आओ जल्दी तॉस्पिल जाना है मुझे मुझे कर लेचे ले बैग गाज़ी तॉस्वारे खोलो श्वेता पूलो भालो अणना थाटॉस्ण। सर शीट मिल गई तेरे कलेजे को ठंडाक हमारे परिवार के और कितने लोगों को शम्शान पहुंचाएगा तो तेरा इस घर पर कोई हक नहीं और ना ही हमारी जिन्दगियों पर कोई हक है तुने जो रास्ता चुना है वो सिर्फ मौत की और बढ़ता है इस पर चलकर कुछ हासिल नहीं होगा हर घर में खुशियों के दिये जलाये जाते हैं लेकिन हमारे घर में दिये के बदले जिता जलती है अब मैं अपने लोगों की लाशों का बोज नहीं उठा सकती लोगों का दुख मिटाते मिटाते तेरे पिता जी इस दुनिया से चले गए वो दर्द तो मैंने किसी तरह सह लिया लेकिन तुने जो ये तांडफ शुरू किया उससे अपनों की लाशों का दर्द मैंने इसे अभाऊंगी तुने गुना किया है तो तुझे सजा भी जरूर मिलेगी तु इसी वक्त हमसे दूर चला जा अगर आज के बाद तुने अपनी मन्हूज सूरत हमें दिखाई या हमसे कोई रिष्टा रखने की कोशिश भी की तो मेरा मरा हुआ मूँ देखेगा अब चाह यहां से चला जाओ झाह यहां से चला जाओ बचस अब से चला जाओ झाह यहां से बादग झाल, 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 झाल झाल, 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 झा झाल झाल वो जब से लौट कर आया है बहुत बड़ी मुसीबत बन गया है जब तक वो बाहर था हमारी पांचों उंगलिया घी में थी अब बाजी उसकी तरफ हो गई है तुम्हें मैं इसलिए एक सलाह देता हूँ देखो तुम यहां रहोगे तो तुम्हारा जीना मुश्किल हो जाएगा वो पहले ही तीन कतल कर चुका है अगर मेरी पावर का सही इस्थिमाल किया होता तो उसे अच्छा साबक सिखाते हमेशा काम शांती से करना चाहिए तेरा बाप ये बात नहीं समझता है जोटे वाले को शांती से सुला देते तो उसका भाई भोचाल बनके नहीं आता उपर से तेरा बाप हमेशा मेरे कंदी परक के बंदूख चलाता है प्राक्टिकली जो कुछ भी तुम कहरे वो बिलकुल करेक्ट है जिसको मैंने बनाया उसका फाइदा उठाना कोई गलत बात है मेरे सामने खड़े होकर बात करने के हिमत के स्मय है बता मेरे पास ये पावर है वो पावर है ऐसे पावर है ये बोलना बहुत आसान है लेकिन साबित करना मुश्किल किसके दिल में मेरे लिए क्या रखा हुआ है ये मेरी समझ में आ गया है मेरे बगायर तुम कुछ बेसाबित नहीं कर सकते तुम सिर्फ खुदकुशी कर सकते हो जिते अंद्र यूहार ऑल्वेस पाफ़ेक तुम्हारी कुरसी पक्की समझो सियम तुम्हारा नाम अनाउंस करने जा रहे है इस वक्त तुम क्या सोच रहे हो ये मैं जानता हूँ तुम पर क्या बीद रही है ये भी जानता हूँ तुम्हें अपने आप को समहलना ही होगा तुम्हारे दुश्मन ने मुझे बहुत बड़ा चैलेंज किया है तुम्हें चीतना ही होगा मैं तुम्हें उस सीट पर पैठा देखना चाहता हूँ मैं जानता हूँ तुम्हारे बाय हाथ का खेल है बस तुम हैदराबाद पहुचो कुछे मेलेस के बीच में रहकर उनके बीच दरार डालनी है मतलब मेरे कंदे पर रखकर बंदुग चलाना चाहते हो सभी ये मेलेस को वाईजग में कठा करो ग्रैंड पार्टी का इंतजाम करो जो जितना मांगता है उसे उतना माल दो और जो इंकार करता है उसे दुनिया से विदा कर दो अब उनकी जान को कोई खत्रा नहीं है उस दुनों के बाद आप उन्हें घर ले जा सकते हैं इसे भगवान की लीला ही समझे मुझे माफ करतीजे दादी मैंने जान बुझकर दुश्मनों को दावत नहीं दी वोनी को कौन टाल सकता है एक काम और बचाए जिसे पूरा करने के बाद आपके सामने कभी नहीं आऊंगा इनसाफ के लिए कफन बादने वाले तुम एक शेर हो तुमने जो कुछ भी किया हाला आथ को देखते हूँ वो बिल्कुल गलत नहीं था तुम्हें अपने परिवार वालों की फिक्र थी तुम्हारे इस बात को मैं कभी समझ ही नहीं सकी कभी पैचान ही नहीं पाई तुम्हें खुद से दूर भेजा ये सोच करकि शांती से रहेंगे लेकिन तुम्हारे बगैर हम जी नहीं सकते ये बात आथ समझ में आई है अपने लिए जीना कोई जीना नहीं है अपनों के लिए जो जीए सही माइने में वही जीना सही जीना है बिटा अपनी खुशी के लिए मैंने तुम्हें अपनी नजरों से दोर कर दिया था बेटा जिन्दे के बर तुमानात की तरह रहें इसके लिए मुझे माफ कर दादी माँ नहीं दादी नहीं दादी जीतेंद्र एमेले वाईजेक से आने के बाद यहां पर नहीं आये क्यों अब मैं वो कैसे बताओं कि बोलो वो लोग पल्टी खांगे ये क्या बात होई इतने कम समय में तुमने इतनी सारी पार्टियां बदल दी बाप रेबाप तुम तो बड़े तेज निकले बाई क्या कर सकते राज नहीं दिये वक्त के हिसाब से पैतरे बदलने पड़ते हैं ये सभी बात है अरे सुबाराओ जी आप ही तो कुछ बोलिये ना आप तो पुराने की लाड़ी हैं आपने तो पार्टी बदलने में रेकॉर्ड बना लिया अरे यार वो जीतंदर को टिकेट देने के लिए हम सब को पैसो से तौल रहे हैं एक तरफ वो नोट की गड़ी दिखाते हैं दूसरी तरफ गुर रहाते हैं तो आप्शन ही क्या बचा औरे अकसर ताज होटल के सिवाए कहीं और ना मिलने वाले महान हस्ती आप भी यहाँ पदा रहे हैं यहाँ नहीं आता तो सिधा शम्शान पहुंच जाता है तो गुरु जी वो महान हस्ती कहां है जिनोंने हमें दूगनी की मत देकर खरीदा है उनका बहुर इंतजार नहीं होता आप आप लगता है शीर आ रहा है इसके साथ रहने में बहुत पहले हैं आपको क्या चाहिए? मुझे बिजनस करना है वर्षों से अपनी पार्टी के लिए दिन रात करके मैंने बहुत मेहनत की है बदले में उन्होंने मुझे क्या दिया? उन्होंने मुझे दोखा दिया और सारे के सारे गिर्गित की तरह रंग बदल दिया और मुझसे कहा कि तुम्हारी हैसियत नहीं है जाओ अपना काम करो माना की मुझसे भूल हो गई? वो क्या हुआ कि एक एकर जमीन मैंने अपने कबजे में कर ली और उससे मैंने अच्छी कीमत लेकर बेस दी ऐसी चोटी मोटी जमीनों पर लोग कबजा तो करते ही रहते हैं जनता की आपके बारे में क्या रही है? मेरे जैसा मेहनती और कोई है क्या? नो वन पूरी मेहनत से रेलवे में घपला किया कोई कुछ नहीं कर पाया मेरे गाँ में शॉपिंग मॉल बना के दिया गाँवाले खुश हो गए इसलिए अब मैं जो भी कहता हूँ तो बेवकुफ जनता चुप चाप मान लेती है आपकी क्या रही है? मैं अब और बढ़ा चड़ा कर आपके सामने क्या कहूँ? जनता हमें वोट देती है हमारा काम देखकर और जनता की इच्छा पूरी करना हमारा फर्ज है इस हिसाब से जो भी चलेगा वो कभी फेल नहीं होगा और मान लो अगर गलती से कोई फेल हो भी गया तो वो घर में बैट कर भी जनता की सेवा कर सकता है इसी तरह मुझे भी कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती हमारे देश का हर नेता कैश या बोल बचन से नहीं बिखता है सर अपनी एरिया का सारा टेंडर मही लेता हूँ एक 50CR ओकी कीजिए नेता जी काम खतम नहीं होने देंगे और उस रकम को अगर आप 80CR कर देंगे तो सब काम छोड़ कर ये उसी में लग जाएंगे क्लियर है सर कुछ भी काम कराना हो तो पैसा बहुत जरूरी है वरना काम पूरा नहीं होते अपने पुराने पार्टी से बोर हो गया था इसलिए हवा पानी बदलने के लिए इधर आया जनता आपके बारे में क्या सोचती आपके एरिया में जनता को बहुत प्रॉब्लम्स है उनके साथ इंसाफ नहीं हो रहा इसलिए आप लोग पार्टी बदलना चाहते हो यहां इमान किसी के पास नहीं है सीनियर अगर हमारी मदद ना करे तो आप ही बताए हम भला उसा पढ़ता तो क्या होता आपने से क्यों मारा आपको यहां बनता है हम यहां से बस्ध्र कर रहें अभी उस वह को नाउंक्याउट कर दिया इसने इंदर आँ इधर आओ इसरो ऑब्स्दश के लिए मां की हम्रट क्या है हिए अब समझ में आया जब अपनों की बात आती है तो इमान धर्म कर्म फर्ज सब कुछ याद आता तुमको जब मंत्री बन जाते हो तो इमान गया धर्म गया कर्म गया फर्ज गया यहां तक की जनता की दूरदशा करते हो सत्याचार को रोको अपने एरिया में जाओ एक एक घर म बात कही है, हमारा फर्ज याद दिला दिया, चलो बात कही है, बिला ओो अजय को आए! अचरखखगे। फेले के लो कोश्यों सिर कले के एंचारफ ज कुड़ा टूना है झाति pap brigा टूना खालो Đू कि अजए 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 कि lift, कुप यु ऴद्यु आपकेन, रूदरा ईओ न भगोवेर चर्ड़ां. कि एब ड़तार एंट डैम खड़तार शंपने, रinku हрий बातार. रिजार रहर है जाज भुड़ां? महान हस्तियां कह गई है समाज ही मंदिर है जनता उसका देवता मैं भी यही मानता हूँ जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा मैं यूँ ही लड़ता रहूँगा असली नायक वो होता है जो हक के लिए लड़ता है वो इंसाफ की सिवा करता है ना कि अपनी सिवा निर्णे भी आपको और विजेता भी यथो धर्मा तथो जया जहां पर धर्म है वहां अवश्य जीत है इस इस विक्टरी आपकी विक्टरी प्रोग आपकी जाइक